साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का। फिर से हाजिर हूँ मैं एक नई साखी के साथ। चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, रेखा की शादी हुई और विदाई का समय आ गया। रेखा के घर के मुख्य द्वार पर उसकी विदाई की तैयारी हो रही थी और कार में बैठे हुए रेखा का मन भटक रहा था। रह रहकर उसे शादी में आई हुई अपनी एक सहेली कविता की बातें याद आ रही थी, जो कि उसे बहुत ज़्यादा डरा रही थी। कविता ने रेखा से कहा था कि सासें बहुत दकियानूसी, तानाशाह और लालची होती हैं, तुम अपना ध्यान रखना और बहुत संभल कर रहना। वैसे तो रेखा की शादी जल्दी तय हो गई थी, पर यथासंभव रेखा के पिता ने छानबीन कर पता लगा लिया था कि उसके ससुराल वाले अच्छे और सज्जन लोग हैं और फिर दूर की रिश्तेदारी भी निकल आई थी। पर रेखा ने सोचा कि अंदर से कौन कैसा है ये कैसे पता चलेगा। थोड़ी देर में मिलने या औपचारिक बातें करने मात्र से ही कोई किसी को जान नहीं लेता। असली स्वभाव तो साथ रहने और बरतने के साथ ही पता चलता है। अब रेखा ससुराल में पहुंच गई। ससुराल पहुंचकर रेखा का दिल तेजी से धड़कने लगा। नया घर, नया माहौल, नए रिश्ते, वो कैसे वहां रहेगी? और घूंघट के अंदर से ही रेखा के आंसू बह निकले। अब दूसरी तरफ रेखा की ससुराल का दृश्य। रेखा की सास माधुरी जी को पता लगा कि बारात आ गई है। बहू की अगवानी करके माधुरी जी ने उसे कमरे में बिठा दिया और खाने पीने की व्यवस्था देखने लगी। माधुरी जी के मन में उथल पुथल मची थी। अपनी नई बहू रेखा को लेकर माधुरी जी को डर लग रहा था कि पता नहीं उसका स्वभाव कैसा होगा, अगर तेज हुई तो उनका जीवन ही बदल जाएगा। अब माधुरी जी को अपनी बड़ी ननद कमला जी की बातें याद आने लगी, जो कि उनसे कह रही थी कि भाभी, आजकल की बहुएं बहुत तेज होती हैं, संभल कर रहना और शुरू से ही लगाम कस के रखना, वरना वो इतने बड़े साम्राज्य पर अपना हुक्म जमा लेगी और तुम्हारे ही घर में तुम्हारी चलने नहीं देगी। माधुरी जी को समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या होगा, क्योंकि उनका दिमाग सुन्न हो गया था। फिर उन्होंने अपने मन को शांत किया कि ये मैं क्या सोच रही हूँ, मुझे सकारात्मक सोचना है, नकारात्मक बिल्कुल भी नहीं सोचना। और वैसे भी सबका अलग-अलग स्वभाव होता है, ये ज़रूरी तो नहीं कि सब बहुएं खराब ही होती हैं, अच्छी भी तो होती हैं।
माधुरी जी फिर सोचने लगी कि बेचारी अभी तो आई है, अपना घर बार छोड़ के उसे भी तो अपनेपन की ज़रूरत है। खाना निपटाकर माधुरी जी रेखा के कमरे में गई तो रेखा हड़बड़ाकर खड़ी हो गई। तब माधुरी जी ने रेखा को कहा कि आराम से बैठी रहो। रेखा के सर पर हाथ फेरते हुए माधुरी जी उसके पास जाकर बैठ गई और कहने लगी कि बेटा, मैंने तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है, अगर तुम्हें थकान ना हो तो क्या मैं बात कर सकती हूँ? रेखा धीरे से बोली कि जी जी कहिए। माधुरी जी कहने लगी कि मैं जानती हूँ तुम्हें डर लग रहा होगा कि जहाँ तुम शादी करके आई हो वहाँ पता नहीं कैसे लोग होंगे, घर का माहौल कैसा होगा, क्या यही डर तुम्हारे मन में है? तो अगर ये डर तुम्हारे मन में है तो ये स्वाभाविक है। जब मेरी भी शादी हुई थी तो मुझे भी काफ़ी डर लगा था, पर तुम घबराना मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। जिस तरह से तुम्हें घबराहट हो रही है नए घर के सदस्यों को लेकर, वैसे ही मुझे भी घबराहट हो रही थी कि पता नहीं मेरी बहू का स्वभाव कैसा होगा। अब तक जो मैं चाहती हूँ वो ही मैं करती हूँ, मैं अपने मन की रानी हूँ, पर तुम्हारे आने के बाद मैंने सोचा कि शायद सब कुछ बदल ना जाए। रेखा ने बड़ी हैरानी से अपनी सास माधुरी जी को देखा और रेखा सोचने लगी कि सास को डर लग रहा है और वो भी मुझसे। ये सोचकर रेखा मुस्कुरा दी। फिर माधुरी जी कहने लगी कि हाँ बहू, पर सोच रही हूँ जब एक ही माँ की दो संतानें, दो बेटों का स्वभाव अलग हो सकता है, फिर तुम तो दूसरे परिवार से आई हो, इसीलिए हमें एडजस्ट करना होगा। माधुरी जी ने रेखा को कहा कि बेटा, एडजस्ट केवल तुम्हें ही नहीं करना, मुझे भी करना है। रेखा के हाथों को थामते हुए माधुरी जी दृढ़ शब्दों में बोली कि बेटा, अगर तुम्हें मुझसे कभी कोई शिकायत हो या कोई गलती हो जाए तो बेझिझक बताना, मैं सुधारने की पूरी कोशिश करूंगी। और हाँ, इसी तरह मैं भी तुम्हें बताऊंगी। अगर तुम गलती करोगी तो तुम्हें समझाऊंगी और डांटूंगी भी। कभी मुझ पर गुस्सा आए तो गुस्सा कर लेना, पर अपनी माँ समझकर माफ़ भी करना। ऐसे ही मैं भी बेटी समझकर तुम्हें माफ़ करूंगी। एक बात और, मैंने अपने बेटे को भी हमेशा यही समझाया है कि यदि एक को गुस्सा आए तो दूसरा शांत हो जाए, तभी जिंदगी की गाड़ी अच्छी से चलती है, वरना जरक आने में देर नहीं लगती। और आज यही बात मैं तुमसे भी कहती हूँ।
अपनी सास माधुरी जी की बातें सुनकर रेखा उन्हें देखती ही रह गई, एक बेहद सुलझी हुई सासू माँ को देखकर, जिन्होंने कितनी अच्छी तरह से उसे समझा और समझाया। साध संगत जी, अब रेखा का मन पूरी तरह से शांत था, क्योंकि कुछ तुम बदलो कुछ हम बदले के फॉर्मूले से रेखा की सारी गलतफहमी और डर दूर हो गया था। साध संगत जी, सास बहू को बेटी सा प्यार देगी और बहू सास को माँ जैसा मान सम्मान देगी। ये केवल कह देने भर से कुछ नहीं होगा, ज़रूरत है तो सास बहू के रिश्ते को एक नया आयाम देने की। एक दिन पास बिठाकर बड़े प्यार से सासू माँ ने बहू को कहा कि आज से तुम बहू नहीं बेटी हो हमारी, देंगे बेटी सा प्यार, देंगे बेटी सा मान और सम्मान, ये वादा रहा हमारा। सकुचाते हुए बहू कहने लगी कि माँ जी, मत जानो मुझे इस बेटी के नाम से, बहू बनकर आई हूँ तो ये ही मेरी पहचान है। बेटी घर की चहल पहल है तो मैं आपके घर का खिलता कमल, बेटी आपकी चांद सी शीतल तो मैं गुनगुनाती धूप, बहू हूँ आपकी ये खासियत है मेरी, बहू के जैसी काबिलियत है मेरी, फिर क्यों सिर्फ बेटी जैसे होने की हैसियत है मेरी। पूछती हूँ मैं आपसे और इस समाज से कि क्या बहू होना इतना बुरा है? अगर नहीं तो क्यों बेटी सा प्यार देते हो? शायद इसीलिए कि इस समाज में कभी बहू जैसा प्यार नहीं होता, और होता तो कभी देने लायक नहीं होता। अगर देना ही है तो आज एक वादा दो मुझे, इस समाज में बहू शब्द को प्यार और सम्मान दोगे। माँ बेटी के रिश्ते से भी बढ़कर सास बहू के रिश्ते को नया आयाम दोगे। साध संगत जी, आपको ये साखी कैसी लगी? अपने विचार कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिर मुलाकात होगी नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.